C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का बारहवां सबक।
सबक नंबर बारह, Hasrat Mohaani. सफ़ा नंबर उनासी,
सैयद फ़ज़लुल हसन नाम और हसरत तखल्लुस 1875 में कस्बा मोहान, ज़िला उन्नाव, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। बाज़ किताबों में उनका सन पैदाइश 1880 और 1881 भी मिलता है। वो एक कामयाब शायर और बेबाक सहाफ़ी होने के साथ साथ एक सरगर्म सियासतदां और मुजाहिद आज़ादी भी थे। अरबी फ़ारसी की इब्तदाई तालीम मकतब में हासिल की। अठारह सौ अट्ठानवे में गवर्नमेंट हाई स्कूल फ़तेहपुर से मैट्रिक का इम्तिहान पास करने के बाद 1899 में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, मौजूदा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। हसरत ने 12 साल की उम्र में शेर कहना शुरू कर दिया था। 1903 का साल हसरत की ज़िंदगी में बड़ी अहमियत रखता है। इसी साल वो अपने बाग़ियाना ख़यालात की वजह से कॉलेज से निकाले गए। अब हसरत अलीगढ़ के मोहल्ला रसलगंज में किराए पर मकान लेकर रहने लगे। उन्होंने बीए का इम्तिहान पास किया। उसी साल चचाजाद बहन निशातुन निसा बेगम से उनकी शादी हुई, जो एक पढ़ी लिखी, बाहिम्मत, हौसलामंद और मुस्तकिल मिजाज खातून थीं। 1903 ही में हसरत ने एक इल्मी व अदबी रिसाला Urdu मुअल्ला जारी किया। ये सिलसिला आखिर उम्र तक जारी रहा। उनका शेर है है मश्क़ सुखन जारी, चक्की की मशक्क़त भी, एक तुरफा तमाशा है, हसरत की तबीयत भी। Urdu मुअल्ला में अदबी और सियासी दोनों तरह के मज़ामीन शाये हुए थे।
सफ़ा नंबर अस्सी।
इस पर्चे ने अहले हिंद, खुसूसन मुसलमानों की सियासी बेदारी में अहम रोल अदा किया। Hasrat Mohaani ने इसके ज़रिए कौमी इत्तेहाद, सेकुलरिज्म और कामिल आज़ादी की आवाज़ बार बार बुलंद की। वो आज़ादी के मतवाले थे। इस सिलसिले में किसी मसलहत पसंदी को जायज़ नहीं समझते थे। अंग्रेज़ी हुकूमत की उन्होंने खुलकर मुखालफत की और वो इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल हो गए।
अप्रैल 1908 के Urdu मुअल्ला में एक मजमून की इशाअत पर मुकदमा चला। अदालत ने उन्हें दो साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई और पाँच सौ रुपये जुर्माना किया। जेल में हसरत ने किस तरह शबो रोज़ गुजारे, उनके इस शेर से अंदाज़ा किया जा सकता है। कट गया कैद में माहे रमज़ान भी हसरत, कट गया कैद में माहे रमज़ान भी हसरत, गरचे सामान सहर का था न इफ्तारी का, गरचे सामान सहर का था न इफ्तारी का। कैद से रिहाई के बाद हसरत के सियासी ख़यालात में और शिद्दत पैदा हो गई। उस ज़माने में स्वदेशी तहरीक शुरू हो चुकी थी। इस तहरीक का मतलब था कि अपने ही मुल्क की बनी हुई चीज़ें खरीदी और इस्तेमाल की जाएं, विदेशी माल का बायकॉट किया जाए। उन्होंने खद्दर का इस्तेमाल पहले ही शुरू कर रखा था। अवाम में भी स्वदेशी माल के इस्तेमाल को राइज करने के लिए हसरत ने अलीगढ़ के मोहल्ला रसलगंज में एक स्वदेशी स्टोर खोला जो कामयाबी से चला। 1920 में हसरत अलीगढ़ को खैरबाद कहकर कानपुर आ गए और यहाँ भी एक स्वदेशी स्टोर कायम किया। Hasrat Maohani के मिजाज में सादगी बहुत थी। उनके लिबास और रहन-सहन को देखकर गुमान भी नहीं हो सकता था कि वो बुलंद पाया शायर, अदीब और सियासतदां हैं। अंग्रेज़ हुकूमत को Hasrat Maohani की सियासी सरगर्मियां कतई पसंद नहीं थीं। अंग्रेज़ उन्हें एक बड़ा बागी समझते थे, लेकिन हसरत इन सब बातों से बेनियाज अपने मकसद में लगे रहते। 1913 में उनका प्रेस जब्त कर लिया गया। 1916 में उन्हें दोबारा जेल भेज दिया गया। 1918 में रिहाई मिली तो आज़ादी की जिद्दोजहद में फिर मसरूफ हो गए। 1921 में हसरत ने अहमदाबाद के कांग्रेस के इजलास में महात्मा गांधी और हकीम अजमल खां की मुखालफत के बावजूद मुकम्मल आज़ादी की करारदाद पेश की। हसरत मुकम्मल आज़ादी का मुतालबा करने वाले हिंदुस्तान के पहले मुजाहिद आज़ादी थे। Hasrat Maohani को तीसरी बार 22 अप्रैल 1922 को दो साल के लिए जेल भेजा गया।
सफ़ा नंबर इक्यासी।
1924 में रिहा हुए तो कांग्रेस के बजाय मुस्लिम लीग और कम्युनिस्ट पार्टी से नाता जोड़ लिया। 1942 में हसरत मुस्लिम लीग के नुमाइंदे की हैसियत से कानपुर से यूपी असेंबली के मेंबर चुने गए और फिर पार्लियामेंट के मेंबर हुए। हिंदुस्तान का आइन मुकम्मल हुआ तो हसरत ने इस पर दस्तखत करने से ये कहकर इनकार कर दिया कि ये उनके ख्वाबों की ताबीर नहीं है। Hasrat Maohani की सीरत और किरदार का अंदाज़ा इन चंद वाक़यात से किया जा सकता है। एक मर्तबा कानपुर के एक सौदागर जो हसरत से अकीदत रखते थे, उनसे मिलने आए तो देखा कि वो कुछ लिख रहे हैं। ये सलाम करने के बाद शिकस्ता बोरिए पर अदब के साथ बैठ गए। हसरत लिखते जाते और बीच-बीच में उन सौदागर से बात भी करते जाते। हसरत की पुश्त पर एक फटा पुराना पर्दा लटक रहा था। वो पर्दे के पीछे से कुछ निकालते और मुंह में रख लेते और डेस्क पर रखी गुड़ की डली से थोड़ा गुड़ खा लेते। सौदागर साहब खामोशी से देखते रहते। जब जब्त ना हुआ तो अर्ज किया कि आप क्या खा लेते हैं, कुछ खादिम को भी अता हो। हसरत ने पर्दे के पीछे से मिट्टी की हंडिया निकाली जिसमें सूखी रोटियां पानी में भीगी हुई थीं। हसरत ने वो हंडिया सौदागर साहब के आगे रखकर कहा, लो खा लो, फकीरों का खाना तुम रईस ना खा सकोगे। सौदागर आपदीदा हो गए। हसरत ने कहा, आज तीसरा फाका है, शुक्र है सूखी रोटी मैसर आ गई, बड़ी तस्कीन हो गई। हसरत मुशायरों में भी शरीक हुआ करते थे। मुशायरों के मुंतज़मीन शोरा को सफ़र खर्च और कलाम सुनाने का मुआवजा बंद लिफाफे में पेश करते थे। एक बार हसरत ने एक मुशायरे में शिरकत की। बाद में मुंतज़मीन ने उनकी खिदमत में लिफाफा पेश किया। उन्होंने फौरन कहा, अब, नहीं नहीं, मुझे सफ़र का खर्च नहीं चाहिए, मैंने सफ़र में कुछ खर्च नहीं किया। एक गार्ड मुझे अपने साथ डिब्बे में बैठा कर ले आया, टिकट मैंने खरीदा ही नहीं। वो गार्ड आज वापस जा रहा है और मुझे अपने साथ वापस ले जाएगा। मुंतज़मीन ने बहुत कहा, लेकिन वो इनकार पर अड़े रहे और बोले, जब मैंने टिकट पर कुछ खर्च ही नहीं किया तो आपसे अखराजात लेने का क्या सवाल है।
सफ़ा नंबर बयासी।
Hasrat Mohaani अपने एक दोस्त के घर में मेहमान थे। कड़ाके की सर्दी पड़ रही थी। मेजबान ने उन्हें एक कीमती कंबल ओढ़ने के लिए दिया। हसरत ने वो कंबल इस ख्याल से नहीं ओढ़ा कि ये विदेशी माल है। हसरत रात भर सर्दी में कांपते रहे, मगर वो कंबल नहीं ओढ़ा। हसरत एक सच्चे मजहबी इंसान थे। उनमें बला की रवादारी थी। उन्होंने नात और मनकबत के अलावा श्री कृष्ण की शान में भी अशार लिखे हैं। हसरत ने पूरी ज़िंदगी जिद्दोजहद में गुजारी। उनकी ज़िंदगी में सादगी, खुददारी, कलंदरी, बेबाकी, उसूल पसंदी और हक गोई के जो औसाफ थे, उसकी मिसाल मुश्किल से ही मिलेगी। तहरीक आज़ादी के सिलसिले में उन्हें रईसुल अहरार के लक़ब से याद किया गया। उनका इंतकाल तेरह मई उन्नीस सौ इक्यावन को लखनऊ में हुआ। आज वो फिरंगी महल लखनऊ के कब्रिस्तान अनवार बाग में दफन हैं। लेकिन सच पूछिए तो उनकी जगह हर सच्चे मुहिब्बे वतन के दिल में है।
सफ़ा नंबर तिरासी। मानी याद कीजिए। तखल्लुस।
वो कलमी नाम जो शायर शेर में इस्तेमाल करता है।
बेबाक।
बेखौफ, निडर।
सहाफ़ी।
अखबार नवीस।
सियासतदां।
सियासत जानने वाला।
मुजाहिद आज़ादी।
आज़ादी के लिए लड़ने वाला, आज़ादी के लिए कोशिश करने वाला।
इनकलाबी।
तब्दीली लाने वाला।
बाग़ियाना।
हुकूमत और इख्तिदार की मुखालफत करना।
मुस्तकिल मिजाज।
जिसके मिजाज में इस्तकलाल हो, ठहराव हो।
आगाज़।
शुरू।
वक्फ़ करना।
मखसूस करना, बख्शना।
मश्क़ सुखन।
शायरी की मश्क, शेर कहने का सिलसिला जारी रखना।
कैद बा मशक्क़त।
वो कैद जिसमें कैदी से सख्त मेहनत कराई जाती है।
खैर बात कहना।
छोड़ देना, तर्क करना।
तुरफ़ा।
अनोखा, अजीब।
बायकाट करना।
एहतजाज के तौर पर तर्क करना।
सेक्युलरिज्म।
तमाम मज़ाहिब का एहतराम करना, मजहबी रवादारी।
मतवाले।
मस्त मौला, अपनी धुन में रहने वाला।
मसलहत पसंदी।
मौका शनासी, हालात के मुताबिक काम करना।
इशाअत,
फैलाना, आम करना।
स्वदेशी तहरीक,
गांधी जी के ज़रिए चलाई गई एक तहरीक का नाम, जिसका मकसद ये था कि अपने देश में ही बनी हुई चीज़ें इस्तेमाल की जाएँ।
खद्दर,
मामूली और मोटा कपड़ा।
राइज,
जारी होना जिसका रिवाज हो।
पारचा फरोशी,
कपड़े बेचना।
सरगर्मियाँ,
सरगर्मी की जमा, पूरे जोश के साथ कोई काम करना।
बागी,
बगावत करने वाला, नाफरमान।
बेनियाज,
बेपरवाह।
ज़ब्त करना,
अपने कब्जे में ले लेना।
कज़िया,
झगड़ा, मसला।
करारदाद,
तजवीज़।
ताबीर।
ख्वाब का मतलब बयान करना।
सफ़ा नंबर चौरासी। शिकस्ता,
फटा पुराना, टूटा फूटा, खस्ता हाल।
बोरिए,
टाट।
खादिम,
खिदमत करने वाला इनकिसारी और आजिज़ी के लिए भी बोला जाता है।
आबदीदा,
आँखों में आँसू आना, गमगीन होना।
फाका,
खाना ना होने की वजह से भूखा होना, खाना ना खाना।
तस्कीन,
आराम, सुकून।
मुंतज़मीन,
मुंतज़िम की जमा, इंतज़ाम करने वाले।
मुआवज़ा,
उजरत, सिला।
मुआवज़ा,
उजरत, सिला।
इखराजात,
खर्च की जमा।
मेज़बान,
मेहमानदार, वो शख्स जिसके यहाँ मेहमान आए।
जस,
घुटन, कैद।
फितरी जज्बात,
दिली जज्बात।
शौरिश,
हंगामा, बगावत।
मेहर,
सूरज।
रवादारी,
रोशन ख्याली, बेतासुबी।
नात,
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कहे हुए अशार।
मनक़बत,
वो अशार जो सहाबा अकराम, औलिया अल्लाह और दूसरे नेक बंदों की तारीफ़ और शान में कहे जाएँ।
खुद्दारी,
गैरतमंदी, इज़्ज़त नफ्स का एहसास,
कलंदरी,
जिसे किसी चीज़ की फ़िक्र ना हो, मालो दौलत से बेनियाज रहना।
औसाफ,
वस्फ की जमा खूबियाँ।
अहरार,
हुर की जमा, आज़ाद, रईसुल अहरार, आज़ाद लोगों के सरदार।
लक़ब,
वो नाम जो असल नाम के अलावा दिया गया हो।
मुहिब्बे वतन।
वतन से मोहब्बत करने वाला।
सफ़ा नंबर पिचासी। सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Hasrat Mohaani का नाम क्या था?
सवाल दो।
1903 का साल हसरत की ज़िंदगी में क्यों अहम है?
सवाल तीन।
हसरत ने कौन सा रिसाला निकाला? इसमें किस तरह के मजामीन शाये हुए थे?
सवाल चार।
हसरत को 1908 में जेल क्यों भेजा गया?
सवाल पाँच।
अंग्रेज़ी हुकूमत को Hasrat Mohaani की सियासी सरगर्मियाँ क्यों पसंद ना थीं?
सवाल छः।
हसरत ने मुकम्मल आज़ादी की करारदाद कब और कहाँ पेश की थी?
बयान को सुनकर बताइए कि ये सही है या गलत। एक, सैयद फ़ज़लुल हसन हसरत 1875 में कस्बा मोहान ज़िला उन्नाव, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। सही या गलत?
दो, वो एक कामयाब शायर और बेबाक सहाफ़ी नहीं थे। सही या गलत?
तीन 1903 का साल हसरत की ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं रखता। सही या गलत?
चार, हसरत ने Urdu मुअल्ला जारी करके अपनी अदबी और सियासी ज़िंदगी का आगाज़ किया। सही या गलत?
पाँच, अंग्रेज़ी हुकूमत को Hasrat Mohaani की सियासी सरगर्मियाँ बहुत पसंद थीं। सही या गलत?
छः, उन्नीस सौ बयालीस में Hasrat Mohaani मुस्लिम लीग के नुमाइंदे की हैसियत से यूपी असम्बली के मेंबर चुने गए। सही या गलत?
सात, हसरत एक मजहबी इंसान नहीं थे। सही या गलत?
आठ, उनकी पूरी ज़िंदगी जिद्दोजहद में गुजरी। सही या गलत?
दिए गए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए। बाहिम्मत,
मुस्तकिल मिजाज,
मुखालफत,
मुकम्मल,
इनकार।
निशात,
सफ़ा नंबर छियासी। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। सहाफ़ी,
बाग़ियाना,
खैर बात कहना,
आप दीदा होना,
खुददारी, अमली काम।
आपने Hasrat Maohani के बारे में अपने सबक में पढ़ा। आप उनकी शख्सियत से कितने मुतासिर हुए? कम से कम एक सफ़े में अपने ख़यालात का इजहार कीजिए।
गौर करने की बात।
Hasrat Maohani की पूरी ज़िंदगी कौमी इत्तेहाद, सेकुलरिज्म और मुकम्मल आज़ादी पाने की चाहत से भरपूर नज़र आती है। उन्होंने आज़ादी हासिल करने के लिए अंग्रेज़ी हुकूमत की खुलकर मुखालफत की, जिसके नतीजे में उन्हें कई बार जेल की सोबतें भी उठानी पड़ीं।
मौलाना की ज़िंदगी बड़ी सादा थी। उनका लिबास और रहन-सहन को देखकर गुमान भी नहीं हो सकता था कि वो बुलंद पाया शायर, अदीब और सियासतदां हैं।
मौलाना की ज़िंदगी जिद्दोजहद, सादगी, खुददारी, कलंदरी, बेबाकी, उसूल पसंदी और हक गोई का आला नमूना थी। वो एक सच्चे मुहिब्बे वतन थे।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का बारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक तेरह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.